नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं जो कि सिवनी से है। Madhya Pradesh के सिवनी में अफरा तफरी मच गई जब लोगों ने भूकंप के झटके महसूस किए। भूकंप सुबह तकरीबन ग्यारह बज के उनतालीस मिनट पर आया। रिएक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता तीन दशमलव छह बताई जा रही है। भूकंप के इन झटकों से किसी को कोई हानि नहीं पहुंची है। आ, मौसम विभाग ने बताया कि भूकंप के झटके बारिश की वजह से आए हैं। अगर दोबारा बारिश होती है तो झटके फिर आ सकते हैं। जानकारी के मुताबिक भूकंप के झटके सिवनी में छिंदवाड़ा चौक पर महसूस किए गए। मौके पर मौजूद लोगों ने मीडिया को बताया कि जमीन में दो बार कंपन हुई या करीब पांच सेकंड का था। लोगों की दुकानों के दरवाजे और कांच बजने लगे और अफरा तफरी के बीच लोग बीच सड़क पर आ गए। जानकार बताते हैं कि सिवनी की जमीन के अंदर चट्टानें अलग तरह की हैं। ये चट्टानें चूने की हैं। पानी लगने पर ये चट्टानें ये चट्टानों में सिकुड़न सिकुड़न होती है और ये धंस जाती हैं। इसी वजह से यहाँ भूकंप आते हैं। ये भूकंप भी ज़्यादा बारिश की वजह से ही आया है। बताया जा रहा है कि अभी चौबीस घंटे में दोबारा भूकंप महसूस किया जा सकता है। अगर आने वाले कुछ घंटों में और भी बारिश हुई तो चट्टानों पर असर पड़ेगा, लेकिन ये ज़्यादा तीव्र नहीं होंगे। रिएक्टर पैमाने पर इनकी तीव्रता एक हो सकती है। बढ़ते हैं दोपहर तक की दूसरी खबर की ओर। मुरैना के सुमावली से विधायक अजब सिंह कुशवाहा के खिलाफ गुरुवार की रात जमीन की धोखाधड़ी के मामले में एफ I R दर्ज कर ली गई है। कांग्रेस विधायक के खिलाफ आरोप है कि उन्होंने सागरताल रोड पर दो बीघा जमीन बेचने के बाद पीड़ित से एक करोड़ से ज्यादा के रुपए लिए थे और इसके बाद जमीन पर कोर्ट में विवाद का बहाना बताकर जमीन नहीं दी। विधायक पीड़ित को लगातार आठ साल तक अलग अलग जगह पर जमीन देने का भरोसा दिलाते रहे, लेकिन जमीन नहीं दी। इस दौरान पीड़ित कर्ज में डूब गया। पीड़ित ने एस पी ऑफिस पहुंचकर हंगामा कर आत्मदाह की धमकी भी दी थी, जिसके बाद हजीरा थाने में मामला दर्ज किया गया है। छब्बीस दिन में विधायक के खिलाफ यह दूसरी एफ I R है। बता दें यह मामला वर्ष दो हज़ार तेरह का है, जब विधायक ने जमीन ली थी। ग्वालियर में विधायक अजब सिंह कुशवाहा के खिलाफ धोखाधड़ी की यह चौथी एफ I R है। छब्बीस दिन पहले महाराजापुरा थाने में दो करोड़ की धोखाधड़ी का मामला दर्ज हुआ था। सी एस पी महाराजापुरा रवि भदौरिया ने यह बताया कि हजीरा में अजब सिंह और रंजीत सिंह के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया है, जिसकी जांच की जा रही है। करीब आठ महीने पहले भी विधायक के खिलाफ सरकारी जमीन को अपना बताकर बेचने के मामले में एफ I R हुई थी और अब फिर से कांग्रेस विधायक के खिलाफ एफ I R दर्ज की गई है।